Hello everyone, welcome back to Oliveboard. I am Pooja और I am here with new initiative. I know आपके एग्जाम आने वाले हैं और गवर्नमेंट स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो यहाँ पर एक नया इनिशिएटिव हमने लॉन्च किया है, जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स न्यूज़ में होंगी उनको हम यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ वीडियो के एंड में आपको एक माइंड मैप भी मिलेगा जिससे आप अपनी तैयारी को और भी अच्छा कर सकते हैं। क्लियर? अगर वीडियो पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना नहीं भूलेंगे और पहली बार आ रहे हो ऑब्वियसली बात है सब्सक्राइब करना है चैनल को। तो आज हमारा पहला वीडियो है इस नई सीरीज में और फर्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अबाउट द pradhan mantri mudra yojana। इसे हम शॉर्ट में PMMY कहते हैं। लास्ट ईयर अगर आप आरबीआई का पेपर उठाएंगे तो आपको वहां पर भी पीएम योजना से जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं वहां से आपको डेफिनेटली क्वेश्चंस मिलेंगे। सो वीडियो के एंड में आपको एक क्वेश्चन भी मिलेगा फॉर योर प्रैक्टिस, जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। क्लियर? तो लेट्स बिगिन। तो यहाँ पर PMMY को हम शॉर्ट में, pradhan mantri mudra yojana को हम शॉर्ट में PMMY के नाम से जानते हैं। अब जैसे कभी आप लोन लेने जाते हैं बैंक्स के पास तो बैंक्स आपसे बोलता है कोलेट्रल रखवाइए, मतलब अपनी कोई असेट आपको रखवानी पड़ती है जिसके बदले में आपको वो लोन प्रोवाइड करते हैं। लेकिन इस स्कीम में ऐसा नहीं है। pm mudra yojana में आपको अप टू 10 लाख रुपीस का लोन प्रोवाइड किया जाता है by the different commercial bank, public sector bank, RRBs and NBFCs, जिसके जरिए आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। बेसिकली यही इनिशिएटिव यहाँ पे लॉन्च किया गया था जिससे हमारे देश में नए बिजनेस को ग्रोथ किया जा सके और जो स्मॉल, अ, मीडियम इंटरप्राइजेज हैं उनको ग्रोथ किया जा सके। यहां पे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने यह भी कहा था कि इस लोन में, इस स्कीम में 60% से ज्यादा आपको जो लोन देना है, मतलब जो प्रायोरिटी सेक्टर है वो वीमेन्स है, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि वीमेन लेड स्टार्टअप ज्यादा ग्रो हो, ज्यादा उनकी तरक्की हो। क्लियर? आइए इस स्कीम को हम डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट, वाई इन न्यूज, क्योंकि ये भी तो जानना जरूरी है कि क्यों है ये न्यूज में। तो यहाँ पर आपने रिसेंटली देखा होगा हमारे देश में इलेक्शन का कार्यक्रम होने वाला है, इलेक्शन आने वाले हैं और जब इलेक्शन आने वाले होते हैं तो different government parties and political parties अपने मैनिफेस्टो को इशू करती हैं, जिसमें वो घोषणाएं करती हैं अगर वो इलेक्शन जीत जाती है तो वो आने वाले समय में कौन से काम करने वाली हैं। तो इसी स्कीम में इन्होंने कहा, बीजेपी गवर्नमेंट ने कहा अगर हम इलेक्शन जीतते हैं, मतलब इन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा कि हम मुद्रा स्कीम में जो मैक्सिमम लिमिट है अप टू 10 लाख रुपीस की उसको डबल कर देंगे, मतलब 20 लाख रुपीस की सीलिंग कर देंगे। mudra loan में आपको 20 लाख रुपए तक का कोलेट्रल फ्री लोन प्रोवाइड किया जाएगा बाय द डिफरेंट बैंक्स। ये बात यहां पे कही है, इसलिए पूरी स्कीम न्यूज में आपको देखने को मिल रही है। Clear? BJP promise to double mudra loan ceiling to the 20 lakh. तो what is the ceiling? Ceiling means upper limit, जैसे घर की सीलिंग होती है ना, वैसे ही अपर लिमिट इसको हम बोलते हैं। क्लियर है? Bharatiya Janata Party release it manifesto promising to double the Prime Minister Mudra loan ceiling to 20 lakh rupees. Under the PM Mudra Yojana over 460 million loans worth rupees 27 trillion have been given so far. इन्होंने कहा है कि जब से हमने मुद्रा स्कीम को लॉन्च किया है तब से अभी तक हमने 27 ट्रिलियन रुपीस के लोन्स को डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं, ऐसा इन्होंने बताया।
ठीक है, पहले हम जानते हैं कि पीएम मुद्रा क्या है और ये मुद्रा नाम क्यों रखा, इसे mudra yojana क्यों कहा जाता है, उसके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे। अगर आप लोगों को मुद्रा का फुल फॉर्म पता है तो जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। ओके, सो Pradhan Mantri Mudra Yojana PMMY एक सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है जिसे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एट्थ ऑफ अप्रैल 2015 को लॉन्च किया था। इस स्कीम में अप टू 10 लाख रुपीस का लोन प्रोवाइड किया जाता है किसे? Non corporates, non firm, small micro enterprises को ये लोन प्रोवाइड करते हैं। लोन कौन प्रोवाइड करता है? तो जितने हमारे पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, commercial bank, RRB, small finance bank, आपके एमएफआई और एनबीएफसीज, ये सभी लोग आपको लोन प्रोवाइड करेंगे अगर आप अपने बिजनेस को स्टार्ट करना चाहते हैं। क्लियर है? अब ये जो pradhan mantri mudra yojana है इसमें आपको तीन प्रोडक्ट देखने को मिलते हैं जिसके अंदर आप लोन ले सकते हैं। क्योंकि ऐसा जरूरी नहीं है, मुझे मेरे बिजनेस के लिए जरूरी नहीं है कि 10 लाख रुपए की जरूरत हो, हो सकता है मुझे केवल 2 लाख रुपीस चाहिए या मुझे केवल 50,000 रुपीस ही चाहिए। तो यहाँ पर आपको तीन अलग अलग प्रोडक्ट देखने को मिलते हैं। कौन कौन से? शिशु, किशोर एंड तरुण। तीन प्रोडक्ट आपको mudra yojana में देखने को मिलेंगे। शिशु का मतलब है कि अप टू 50,000 रुपीस का आपको लोन चाहिए। किशोर का मतलब है 50,000 रुपीस से 5 लाख रुपीस तक का लोन चाहिए है, और तरुण का मतलब होता है 5 लाख रुपीस से अप टू 10 लाख रुपीस तक का आपको लोन यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा under the Pradhan Mantri Mudra Yojana. Is that clear? यहाँ पर आप देखेंगे ये जो लोन होते हैं वो कोलेट्रल फ्री लोन होते हैं और इसकी नोडल मिनिस्ट्री कौन है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस आपको देखने को मिल जाएगी। ये लोन के बारे में इंफॉर्मेशन है, शिशु, किशोर एंड तरुण। क्लियर? अब what is the Mudra? Mudra क्या है? हमने तो बोल दिया बैंक्स को कि आपके आरआरबीज हैं या पब्लिक सेक्टर बैंक है, कोई भी व्यक्ति आए आपको उससे लोन देना है अप टू 10 लाख रुपीस का अंडर this scheme. लेकिन इन बैंक्स को भी तो कोई फाइनेंसिंग करने वाला चाहिए, कोई इन बैंक की भी तो रिफाइनेंसिंग करे। तो इसके लिए एक सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक बॉडी या एक एजेंसी का फॉर्मेशन किया जिसका नाम है मुद्रा। क्लियर है? तो मुद्रा का फुल फॉर्म क्या होता है? Micro unit development and refinance agency limited. इसका फुल फॉर्म ऑलरेडी एग्जाम में पूछा गया है, याद रखेंगे, वापस से रिपीट कर रही हूँ। Micro units development and refinance agency limited, जो कि एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है, एंड इसका ओनर कौन है? तो इसका ओनर है सिडबी। सिडबी की ही सब्सिडरी है और सिडबी ने ही इसे सेटअप करने का काम किया। लेकिन इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि मुझे लोन चाहिए तो मैं मुद्रा के पास भागती हुई चली जाऊं कि मुद्रा मुझे लोन दे दो। नहीं, ये मुझे लोन नहीं देगा। मुझे लोन लेने के लिए गवर्नमेंट बैंक्स जो हैं उनके पास ही जाना पड़ेगा। हाँ, उन बैंक्स को रिफाइनेंसिंग करने का काम, उन बैंक्स को पैसे देने का काम मुद्रा करता है। क्लियर है इतनी चीजें? तो इसका ओनर कौन है? जैसा कि मैंने बताया, इसका ओनर आपको सिडबी देखने को मिलेगा। अब मुद्रा जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है इसके बारे में अनाउंसमेंट कब किया गया? तो it was announced by the honourable finance minister while presenting the union budget for F Y 2016।
2016 के बजट में इसके बारे में बात की गई थी। साफ साफ लिखा है कि ये लेंडिंग एजेंसी नहीं है, मैं मुद्रा के पास लोन मांगने के लिए नहीं जाऊंगी, मैं बैंक्स के पास ही जाऊंगी। हाँ, बैंक्स किसके पास जाएंगे? मुद्रा के पास जाएंगे। बातें क्लियर है? ठीक है। मुद्रा एक होली ओन सब्सिडरी है small industrial development bank of India which is SIDBI की, जिसमें 100% कैपिटल आप देखेंगे कि सिडबी की है। सिडबी ने इसी इसेंशियली या इनिशियली बोलेंगे आप 1000 करोड़ रुपीस यहाँ पर authorised capital and 750 crore rupees paid up capital से इस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट को सेटअप किया है। और करेंटली आप देखेंगे हमने जो यहाँ पे कैपिटल है उसको इन्हांस कर दिया है, इंक्रीज कर दिया है। प्रेजेंटली जो ऑथोराइज्ड कैपिटल है वो 5000 करोड़ रुपीस की है और पेड अप कैपिटल आपको 1675 करोड़ रुपीस की देखने को मिलेगी। क्लियर है इतनी चीजें? अब ऐसा नहीं है कि मुझे लोन लेने के लिए बैंक ही जाना पड़े। अगर मेरा मन नहीं है बैंक जाने का तो मैं ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकती हूँ। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए इन्होंने उद्यमी मित्र पोर्टल भी लॉन्च किया है। कौन सा पोर्टल है? उद्यमी मित्र पोर्टल। और इस पोर्टल के जरिए भी मैं लोन के लिए अप्लाई कर सकती हूँ। यहां तक मैटर क्लियर है आपको? ठीक है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या देखते हैं, तो कोई भी इंडियन सिटीजन, साफ साफ लिखा है केवल फॉर इंडियन सिटीजन के लिए है, मतलब एनआरआई पर्सन्स के लिए ये बिल्कुल भी स्कीम नहीं है। कि आपको भारतीय नागरिक होना जरूरी है तो ही आप इस स्कीम का फायदा ले पाएंगे। तो इंडियन सिटीजन जो बिजनेस प्लान कर रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में या फिर आपके प्रोसेसिंग, ट्रेडिंग या फिर सर्विस सेक्टर में, तो आप यहाँ पर एलिजिबल होते हैं लोन के लिए। बट कंडीशन ये है कि आपने पहले कोई लोन ना लेके रखा हो, कोई डिफॉल्ट ना हो, आपका कोई एनपीए ना हो, ठीक है, आपकी अकाउंट बुक अच्छी होनी चाहिए तो ही आपको यहाँ पे लोन मिलेगा। बट यहाँ पे कुछ चैलेंजेस भी हैं। चैलेंजेस कैसे हैं? फॉर एग्जाम्पल, अभी पब्लिक सेक्टर बैंक जो भी लोन प्रोवाइड करते हैं समटाइम वो लोन रिटर्न नहीं आता, रीपेमेंट नहीं होता, तो हमारे बैंक्स के पास जो एनपीए नॉन परफॉर्मिंग असेट है वो लगातार इंक्रीज होता जा रहा है। इनफैक्ट जब कोविड का समय आया था तो कोविड के समय बहुत सारे बिजनेस शट डाउन हो गए थे, लॉसेस हो रहे थे, लोगों के पास सैलरी देने के लिए पैसे नहीं थे, तो उस समय काफी अधिक संख्या में एनपीए देखने को मिला। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है अंडर दिस स्कीम। ओके, तो आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो बस इतनी ही बातें आपको मुद्रा के बारे में पता होनी चाहिए। तो कितना आसान सा वीडियो था, केवल 10 मिनट्स में हमने पूरी इस स्कीम को कवर कर लिया। चलिए अब बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में, जिसका आंसर आप हमें करेंगे कमेंट सेक्शन में। Consider the following statement about the Pradhan Mantri Mudra Yojana. ठीक है, आपको यहाँ पे तीन स्टेटमेंट देखने को मिल रहे हैं। पहला स्टेटमेंट है the scheme was launch for the providing loan up to the 10 crore rupees to the non corporate, non farm, small micro enterprises. Second है borrower need to furnish some form of the collateral to procure credit under the scheme. Next है credit under the scheme is only given by the commercial bank. कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट है? ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल है, जो भी सही आंसर आपको लगता है आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। अब जैसे कि मैंने कहा था रिवाइज कैसे करें, इतनी स्कीम से मैम कैसे पढ़ूं, क्या करूं, कोई दिक्कत नहीं, डोंट वरी।
यहाँ पर देखो, ये है माइंड मैप। ये जूम करके देखोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जब आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर पाओगे तो ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो पाएगा। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। मैं जूम करके दिखाती हूँ। यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि वाई इन न्यूज़, ठीक है, ये क्या काम करता है। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं इसे कब लॉन्च किया गया,